Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं आपको करवाऊंगा मॉक फाइव और SSC सीजीएल के लिए सीरीज में चला रहा हूँ, लेकिन ये सीरीज़ ssc के सभी एग्जाम्स के लिए हाईली इंपॉर्टेंट रहेगी, चाहे वो सीजीएल हो, सीपीओ हो, स्टेनो हो, एमटीएस हो या दूसरा कोई भी एग्ज़ाम हो, उन सभी के लिए सीरीज़ हाईली इंपॉर्टेंट रहेगी। आज के मॉक टेस्ट में मैंने पंद्रह क्वेश्चन लिए हैं और एक कल का जो टेस्ट क्वेश्चन था उसका आंसर मैं बताऊंगा और एक टेस्ट क्वेश्चन इस वीडियो के एंड में मैं आपसे पूछूंगा जिसका आंसर मैं आपको कल बताऊंगा, तो उसका आंसर आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। और मुझे थोड़ा सा ऐसा लगा कि शायद मुझे थोड़े से कम क्वेश्चंस लेने चाहिए, लेकिन आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि कितने क्वेश्चंस मैं आपको इसमें करवाऊँ। इसमें मैं पंद्रह क्वेश्चन लूँ या बीस लूँ या पच्चीस लूँ, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना सजेशन दीजिए, उसके अकॉर्डिंग फिर नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस मैं इसमें बढ़ा के आपको करवाऊंगा सीजीएल के लिए और दूसरे सभी ssc के एग्जाम्स के लिए। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दिया है और इससे मिलता जुलता एक वर्ड यहाँ पर भी दिया है, ठीक है, विनियल। विनियल का मतलब क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वर्ड है और ssc में ऐसे कंफ्यूजिंग वर्ड्स काफ़ी पूछे जाते हैं। विनियल एक्चुअली ऑफेंस या क्राइम के लिए ही हम यूज करते हैं, लेकिन एक छोटा मोटा क्राइम, एक छोटा मोटा ऑफेंस जिसको माफ़ किया जा सकता है, जो फॉरगिवेबल है, जिसको फॉरगिव किया जा सकता है, तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा फॉरगिवेबल, ठीक है। वीनल हम एक ऐसे, कोई भी ऐसे काम को बोलते हैं, एक ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं, एडजेक्टिव है ये बेसिकली, जो पैसे के लिए कुछ भी कर सकता है, ठीक है। करप्ट व्यक्ति के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं वीनल। तो विनियल अलग है, वीनल अलग है, ठीक है। तो विनियल का यहां पर सिनोनिम जो होगा वो होगा फॉरगिवेबल, जिसको माफ किया जा सकता है। अब देखिए ये वर्ड भी काफी बार पूछा गया है, succour, S U double C O R, ये एक्चुअली एक नाउन है और इसका सकर का आपको क्या बताना है, यहां पर आपको अपोजिट वर्ड बताना है, ठीक है। आप यहां पर देख सकते हैं ये अपोजिट वर्ड आपको बताना है। तो सकर का मतलब होता है असिस्टेंस, तो हिंड्रेंस होगा इसका अपोजिट, ठीक है। हिंड्रेंस मतलब अवरोध डालना या बाधा डालना, ऑब्स्टिकल क्रिएट करना, असिस्टेंस का उल्टा होगा। रिपेंटेंस होता है पश्चाताप, रिपेंट, और डिप्लीशन होता है किसी चीज का खत्म होना, घटते जाना, ठीक है। जैसे ओजोन लेयर के बारे में हम पढ़ते हैं कि डिप्लीट होती जा रही है ओजोन लेयर। देखिए ये एक अच्छा क्वेश्चन है, स्पेलिंग का क्वेश्चन है और आपके सीजीएल प्री में तो इसी तरीके से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, लेकिन टीयर टू में अलग अलग वर्ड आपसे पूछे जा सकते हैं। मिसलिनियस की सही स्पेलिंग क्या है, देखिए इसमें मिस आता है पहले तो एम आई एस, फिर सेल आता है C double L, miss cell, और फिर एनियस, A N E O U S. पहले आएगा इसमें मिस, फिर आएगा इसमें सेल और फिर आएगा इसमें एनियस। तो ये नीचे वाला जो फोर्थ वर्ड है ये इसकी सही स्पेलिंग है, मिसलेनियस, ठीक है। मिसलेनियस मतलब मिक्स्ड, मिला जुला।
देखिए ये स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस हैं। Remember that a stitch at a time saves nine, काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है और इसमें एक प्रोवर्ब को इंक्लूड करके एक स्पॉटिंग एरर का सेंटेंस बनाया गया है। इसमें बोला गया है a stitch at a time saves nine. इस, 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 इस प्रोवर्ब का मतलब क्या होता है कि इस प्रोवर्ब का मतलब है कि जैसे कोई भी सिचुएशन आती है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी क्राइसिस आती है, तो उसको उसी टाइम पर यदि आप सॉल्व कर लेते हैं तो आगे की जो परेशानी है बहुत ज़्यादा वो आपकी बच जाती है। लेकिन ये जो सही जो, ये जो प्रोवर्ब है stitch in time, stitch in time होता है, ये एट ए टाइम नहीं होता। ठीक है, तो प्रोवर्ब को गलत करके यहाँ पर ये एक स्पॉटिंग एरर का क्वेश्चन बनाया गया है और इस तरह के क्वेश्चंस जो प्रोवर्ब से रिलेटेड होते हैं ये टीयर टू में काफ़ी पूछे जाते हैं इस तरह के क्वेश्चंस। ठीक है, तो बी इसमें आपका यहाँ पर सही आंसर आपका हो जाएगा। अब देखिए ये क्वेश्चन देखिए, द टिमिड क्रीचर, क्रीचर मतलब कोई भी प्राणी, टिमिड मतलब डरपोक। The timid creature was driven into a narrow lane where it was slew by the kidnapper. यहाँ पर एक, एक इंसिडेंट बताया गया है कि एक, एक डरपोक कोई भी व्यक्ति है, कोई भी प्राणी है, कोई भी नॉर्मली ये एनिमल नहीं होगा, एक व्यक्ति के लिए ही यहाँ पर बात हो रही है। उसको, उसको ले जाया गया एक नैरो लेन में और किडनैपर ने वहाँ पर उसको मार दिया। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए वॉच लगा हुआ है, तो वॉच के साथ यहाँ पर स्ले की थर्ड फॉर्म आएगी। स्ले मतलब मारना, किल करना, तो स्ले की थर्ड फॉर्म स्लेन है, स्लूड नहीं है। ठीक है, काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है। अब ये जो पार्ट है ये कहाँ पर दिया है, सी में, तो आपका आंसर क्या होगा, सी इसमें आपका आंसर होगा। ये पैसिव वॉइस का सेंटेंस है कि टिमिड क्रीचर को वहाँ पर ले जाया गया और वहाँ पर उसको मार दिया गया। ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शंस होते हैं। तो इसमें यहाँ पर ये जो वॉज लगा है, वॉज के साथ थर्ड फॉर्म लगेगी यहाँ पर ये। ठीक है, तो इस तरह से सेंटेंस आपको ये करना है। नेक्स्ट देखते हैं, the MD of the company dispense the manager services immediately. मतलब एमडी ने कंपनी का जो मैनेजर था उसकी सर्विसेज खत्म कर दी। डिस्पेंस, डिस्पेंस हम अकेला यूज नहीं करते, हम डिस्पेंस ऑफ बोलते हैं। डिस्पेंस ऑफ यहाँ पर आएगा। डिस्पेंस ऑफ का मतलब होता है खत्म होना, टर्मिनेट कर देना। ठीक है, तो बी इसमें आपका, आपका सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। A brave soldier will never show the white feather in the face of his enemy. देखिए ये इडियम्स पूछे गए हैं यहाँ पर, और देखिए प्री में यानी टीयर वन में जो इडियम्स आपसे पूछे जाएंगे वो डायरेक्ट एक इडियम दे दिया जाएगा, जैसे ये इडियम दिया गया है। ठीक है, लेकिन टीयर टू में इसको थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स कर दिया जाता है कि एक सेंटेंस दिया जाता है और उस सेंटेंस में एक इडियम को लगा दिया जाता है वहां पर, उसका मीनिंग फिर ऑप्शंस के थ्रू आपसे पूछा जाता है। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं टीयर टू में।
अब ब्रेव सोल्जर, ब्रेव सोल्जर मतलब एक बहादुर व्यक्ति है, बहादुर सिपाही जो होगा, विल नेवर, विल नेवर, देखिए यहीं से आपको कॉन्टेक्स्ट का पता पड़ जाएगा कि बहादुर सिपाही जो होगा वो नेवर मतलब कभी नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा मतलब कभी भी कायरता का साइन नहीं देगा। शो द वाइट फेदर का मतलब है कि कायरता दिखाना। तो कायरता दिखाने के लिए सही वर्ड क्या है? कॉवर्डिस। कॉवर्डिस भी बोलते हैं इसको हम, टिमिडिटी भी बोलते हैं। तो यहां पर ये इसका सही आंसर होगा, शो साइन ऑफ कॉवर्डिस या टिमिडिटी। ठीक है, तो बाकी ऑप्शन में दिए हैं इसमें एक्ट एरोगेंटली, घमंड के साथ व्यवहार करना, इंटी, शो इंटीमेसी या एक्ट इम्प्यूडेंटली, बेवकूफ़ी के साथ व्यवहार करना। तो इसमें आपका कॉन्टेक्स्ट देख के आप इस तरह के क्वेश्चंस को समझ सकते हैं। अब आप यहां पर देखिए, the poor man moved from pillar to post to get money at the time of emergency. मतलब इमरजेंसी के टाइम पर जो पुअर मैन था वो पिलर से पोस्ट तक घूमता रहा। इसका मतलब क्या होता है फ्रॉम पिलर टू पोस्ट? तो इसका मतलब जो है, देखिए एग्जामिनर जो ऑप्शंस देता है उसको, उसको चेंज कर देता है उसके कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग, और कॉन्टेक्सचुअल मीनिंग इसका आपको बताना है। यहाँ पर इसका कॉन्टेक्स्ट क्या निकल रहा है? इसका कॉन्टेक्स्ट ये निकल रहा है कि उसको इमरजेंसी के टाइम पर पैसे की जरूरत थी और वो जगह जगह घूम रहा था, अपना अपने अपनी बेस्ट कोशिश वो कर रहा था, लेकिन वहां पर उसको पैसा नहीं मिला। तो यहां पर सही आंसर होगा ट्राइड हिज बेस्ट, ये ये थर्ड यहां पर इसका सही आंसर आपका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the boys and girls cried with one voice that the examination should have been postponed. मतलब किसी कॉलेज या स्कूल की बात हो रही है और वहां पर सारे जो गर्ल स्टूडेंट हैं, बॉय स्टूडेंट हैं, वो एक ही आवाज में सारे लोग बोल रहे थे कि एग्जाम को पोस्टपोन किया जाना चाहिए। यानी वो एक मत से सारे लोग बोल रहे थे, उनका सबका ओपिनियन एक था। तो जब सबका ओपिनियन एक होता है तो उसको हम बोलते हैं यूनैनिमस। यूनैनिमस उसको हम बोलते हैं, मतलब सारे लोग एक मत थे, तो यूनैनिमसली इसका सही आंसर होगा। बेहीमेंटली मतलब बहुत ज्यादा पैशन के साथ किसी चीज को, loudly, loudly strongly vehemently same meaning ही है, ऑलमोस्ट सेम मीनिंग है। तो टू इसमें आपका सही आंसर यहां पर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं ये क्वेश्चन किसका है, ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। Someone, someone versed in the interpretation of numerical data. देखिए न्यूमेरिकल डेटा को एनालाइज करना, इंटरप्रेट करना, इसका मतलब क्या निकलना है, निकलता है। ठीक है, इसमें जो वेल वर्स्ड होता है, उस, इस, इसकी, इसका जो अच्छा जानकार होता है उसको हम क्या बोलते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी मिलते जुलते वर्ड दिए हैं, लेकिन न्यूमेरिकल डेटा को जो यूज करता है, एक्चुअली ये इंश्योरेंस में ये पोस्ट होती है एक्चुअरी की, ये जो इंश्योरेंस की जो प्रीमियम्स होती हैं उनको ये डिसाइड करता है, ठीक है। तो एक्चुअली यहाँ पर सही आंसर होगा। अकाउंटेंट तो सिंपल हिसाब किताब लगाता है, वो डेटा को इंटरप्रेट नहीं करता है, सिंपल हिसाब किताब लगाता है कैलकुलेटर, कैलकुलेट को यूज कर, कैलकुलेटर को यूज करके, ठीक है। मैथमेटिशियन एक अलग चीज है, ठीक है। और माइस्ट्रो जो किसी भी चीज का बहुत बड़ा एक्सपर्ट होता है, जैसे सचिन तेंदुलकर को हम माइस्ट्रो बोलते हैं, बैटिंग माइस्ट्रो बोलते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली यहां पर सही आंसर आपका होगा। Fear of riding a car, एक कार को चलाने का डर, क्या बोलते हैं उसको हम? Fear of riding a car. देखिए यहां पर काफी मिलते जुलते वर्ड दिए हैं। एम्बीवेलेंट का मतलब होता है जो कंफ्यूज है, जिसके पास दो ऑप्शन है और वो डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि कौन से डिसी, कौन सा डिसीजन लें, ए को चूज करें या बी को चूज करें, तो उसको हम बोलते हैं एम्बीवेलेंट। एक्रोफोबिया हाइट का डर होता है। एम्बीडेक्स्ट्रस जो दोनों हाथों से लिख सकता है उसको हम बोलते हैं एम्बीडेक्स्ट्रस। तो एमाक्सोफोबिया होगा इसका सही आंसर, एमाक्सोफोबिया, कार चलाने का डर, ठीक है। यहां देखते हैं immoderately desirous of acquiring something. Desirous मतलब जो बहुत ज्यादा इच्छुक है किसी भी चीज को हासिल करने का, और इमॉडरेटली मतलब बहुत ज्यादा, मतलब गलत तरीके से, यानी एक लालची व्यक्ति। तो लालची व्यक्ति को हम क्या बोलते हैं? एवेरिसियस। एवेरिसियस हम बोलेंगे लालची। एडजेक्टिव यहां पर चाहिए तो ये एडजेक्टिव है, ये एडजेक्टिव नहीं है। एब्रिस लालच, ये तो एक नाउन हुआ। एबियरी ये यहां पर पक्षियों को पालते हैं, एबियरी होता है। एक्सियम एक ऐसा स्टेटमेंट होता है जिसको प्रूव करने की जरूरत नहीं है, वो पहले से ही प्रूवन है। तो एब्रीसियस यहां पर सही आंसर आपका होगा। चलिए ये एक फिलर का क्वेश्चन है और इसको देखते हैं। The court has absolved him, देखिए all the charges labelled against him. Absolved का मतलब होता है किसी व्यक्ति को फ्री कर देना, उसको बरी कर देना, मुक्त कर देना, ठीक है। तो फ्री हम किससे करते हैं? या तो उसके पापों से उसको मुक्त कर सकते हैं, या उसके ऊपर जो आरोप लगे हुए हैं उससे हम मुक्त कर सकते हैं। तो इसके साथ नॉर्मली दो प्रपोजिशंस यूज होते हैं, एक होता है फ्रॉम और एक होता है ऑफ, ओ एफ ऑफ। तो ओ एफ ऑफ तो दिया ही नहीं है, तो यहां पर फ्रॉम ही इसमें आपका सही आंसर इसमें आपका होगा, ठीक है। क्राइम्स के लिए हम नॉर्मली ऑफ लगाते हैं और सिंस के लिए हम नॉर्मली फ्रॉम लगाते हैं, लेकिन दोनों ही इसमें यूज होते हैं। तो फ्रॉम यहां पर एब्जॉल्व के साथ सही इसमें आंसर आपका होगा। Irregular supply of electricity can, यानी सब इलेक्ट्रिसिटी की जो सप्लाई है वो इरेगुलर है तो उससे क्या हो सकता है। अब यहाँ पर देखिए प्रपोजिशन इन लगा हुआ है, इनके साथ यहाँ पर कौन सा वर्ड जुड़ेगा यहाँ पर, यानी irregular supply of electricity can, can result in wastage of electricity. मतलब इरेगुलर सप्लाई यदि इलेक्ट्रिसिटी की होती है तो इसका परिणाम क्या हो सकता है, इसका परिणाम ये हो सकता है कि वेस्टेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में वो, अ, हो सकता है। तो रिजल्ट के साथ देखिए कॉज इन नहीं आएगा, रिजल्ट के साथ इन जुड़ता है, रिजल्ट इन, ठीक है। तो रिजल्ट इन यहां पर आपका सही आंसर होगा। देखिए ये एक, अ, पी क्यू आर एस का क्वेश्चन है और पी क्यू आर एस का ये जो क्वेश्चन है ये मैं आपको करने के लिए दे रहा हूं, ठीक है। थोड़ा सा आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और पता, मुझे पता लगेगा कि किस लेवल पर हैं आप लोग। तो इसका आंसर आप लोग मुझे कल बताइए या इसके इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। पी क्यू आर एस क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मैंने कल पूछा था तो इसका आंसर मैं भी बता देता हूं आपको। कॉन्ग्रेचुलेट के साथ हम फॉर नहीं लगाते, कॉन्ग्रेचुलेट के साथ हम ऑन लगाते हैं। तो यहां पर आपका आंसर होगा बी। अब देखिए ये एक ये क्वेश्चन है और सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा कठिन नहीं है। ये भी एक टेस्ट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स पर लिख के बताना है। इन दोनों ही क्वेश्चंस के आंसर मैं कल के वीडियो क्लास में आपको बताऊंगा, ठीक है। मेरे सभी वीडियो क्लासेस को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट आप ज़रूर करें ताकि थोड़े से व्यूज़ आए। मेरे वीडियो क्लासेस पर व्यूज़ अभी कम आ रहे हैं और अगर व्यूज़ आएंगे तो डेफिनेटली मेरा मोटिवेशन भी बढ़ेगा और फ्री एंड बेस्ट कंटेंट मैं आपको दे पाऊंगा। तो इसलिए सभी स्टूडेंट से, अ, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि लाइक करें मेरे वीडियो क्लासेस को, शेयर करें अपने ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि कैसा आपको ये लगा वीडियो क्लासेस। और दो क्वेश्चंस जो मैंने पूछे हैं उनका आंसर्स, उनका आंसर आपको ज़रूर ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे देना है। तो ये पूरी सीरीज चल रही है और इस सीरीज़ को मैंने एक, अ, प्लेलिस्ट में डाल दिया है, तो उस पूरी प्लेलिस्ट को आप देख सकते हैं और वहाँ से इन पूरे मॉक टेस्ट को आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.